नमस्कार दोस्तों, वेलकम टो मैं चैनल, NCRT Hindi Tutor तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे Class 3rd, Subject Environmental Studies Book Looking Around और Chapter 1, Unam Stay Out तो ये English में है और इसे मैं हिंदी में भी समझाऊंगा आपको और इसके साथ के साथ हम question answer भी करते चलेंगे ताकि बच्चों और पेरेंट्स को दिक्कत न हो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजेगा और अपने फ्रेंड्स और दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ताकि और भी वीडियो आप तक आ सकें चलिए शुरू करते हैं चैप्टर वन पुनम्स डे आउट मा, प्लीज लेट में गो तो स्कूल तोड़े आइव बेन अट हूम फोर पास्ट तो देज आइम गेटिंग बोर्ड सेट पुनम मा, आज मुझे स्कूल भेज दो ना दो दिन से घर में बेटे-बेटे बोर हो गई हूँ पुनम्स बोली बट यू स्टिल है फिवर गो आउटसाइड और लाइ डाउन अन दे कॉट रिपलाइड मा मा ने जवाब दिया तुम्हें अभी भी बुखार है बाहर जाकर चारपाई पर लेट जाओ पुनम्स फैल असलीप अन दे कॉट चारपाई पर लेटे-लेटे पुनम को नीद आ गए सड़नली सम्थिंग फैल ओन हर फेस अचानक उसके चैरे पर कुछ गिरा पुनम्स वोक अप एट वन्स अन टॉच्ट हर चीख वह हर बढ़ा कर उठी उसने अपने गाल पर हाथ लगाया ओर नो वोज मिश्चीफ इस दिस इस इट दे क्रोज और दे पिजन इट सीम्स इट सीम्स इट स्ट प्रोज यह किसकी शरारत है कबूतर की या कववे की कववे की ही लगती है चिल्डरन लर्न लर्न अलोट फ्रों पीपल और थिंग्स इन देर अन्वाइरमेंट बच्चे अपने आसपास के लोगों और चीजों को देखकर समझ कर बहुत को सीखते हैं त्रू दिस लेसन चिल्डरन शुट बी गिवन इस अध्याय से भी कख्षा के बाहर की दुनिया का अवलोकन करवाया जाए कख्षा में बैठ कर केवल पढ़ा ना जाए पूनम लोग डप शी सो मैनी अनिमल्स on the tree पूनम ने पेड़ पर कई जानवर देखे तुम्हें चित्र में पेड़ पर कौन कौन से जानवर दिखाई दी रहे हैं उनके नाम लिखो तो आंसर हैं पिजन स्कुरल प्रो मंकी बटरफ्लाइज अंट्स पैरेट्स कुकू पूनम पिगड़ पर लिफ रॉम दे ग्राउंड और वाइपड हर चीख वेड़ जमीन से पूनम ने एक पत्ता उठाया और अपने गालों को पहुचा बट हर चीख वस तिल स्टिकी गाल अभी भी चिपचिपा था उसने सोचा सामने तलाब में दो आती हूँ पूनम ने तलाब पर किन किन जानवरों को देखा चितर देखकर उनके नाम लिखो इसके आंसर हैं गोट, टॉटोईस, फ्रेन, फ्रॉग, बफैलो, स्टॉप किताब में जानवर शब्द का इस्तमाल सभी तरह के जानवरों कीडे, पक्षी, स्तंधरी, आधी के लिए किया गया है इस उम्र में बच्चे कीडे, मकोडे, या साप और चिपकली का अधिक बारीकी से वरगी करण नहीं कर सकते आप भी पता करें कि बच्चे जानवर शब्द से क्या समझते हैं बच्चे को विभिन जानवरों की और जानकारी खट्टा करने के लिए प्रेड करें तलाब पर दिखे जानवरों का अभिने, एक्शन करके दिखाओ विच अनिमल मेक्स, वट काइंड जानवर क्या हरकत करता होगा, जानवरों की अलग अलग आवाजे भी निकाले येस, I can act like the animal seen in the pond Given below are the sounds produced by some of the animals डॉग, बावबाव, कैट, म्याव म्याव, लाएन, गर्गर, रॉक, प्रॉक, गोट, मैं मैं, प्रो, काव काव, कुपू, कूपू Different animals move in different ways to go from one place to another जानवरों के चलने का धंग अलग-अलग होता है Some animals walk, some crawl, some fly and some swim कुछ चलते हैं, तो कुछ रेंगते हैं कुछ उड़ते हैं, तो कुछ तैरते हैं For this, some animals use their feet, some use their wings इसके लिए कुछ पैरों की मदद लेते हैं, तो कुछ पंकों की Some animals even take the help of their tail कुछ तो पूँच का साहरा भी लेते हैं You must have seen many animals too, write which of them तुमने भी बहुत सारे जानवर देखे होंगे उन में से कौन कौन से जानवर Can fly, उड़ते हैं तो आंसर है, butterfly, pigeon, parrot Can crawl, रेंगते हैं, lizards, snake, tortoise Can walk, चलते हैं, cow, buffalo, ox Can hop, फुदकते हैं, frog, kangaroo, hare Have wings, punk वाले हैं, pigeon, coco, sparrow Have feet, pair वाले हैं, cow, goat, bear Have a tail, पूँच वाले हैं, monkey, cow, buffalo Animals live in different places जानवर अलग-अलग जगे रहते हैं Some animals live in the trees, some in water कुछ पेड़ पर रहते हैं, तो कुछ पानी में Some live on land, some live under the ground and some fly in the sky कुछ जमीन पर रहते हैं, तो कुछ उसके नीचे और कुछ आकाश में उड़ते हैं Some animals even live in our houses उस तो हमारे घरों में भी रहते हैं Children love to look at the colors, shapes and movement of animals and listen to their sounds जानवरों के रंग, रूप, चाल, अवाज आधी देखना तथा उनकी नकल करना बच्चों को बहुत रोचक लगता है They enjoy imitating them too Looking at the diversity in the animal world and putting them under different groups is the beginning of classification जानवरों की विविदिता देखकर उनके अलग-अलग समूँ बनाने से ही वरगीगरण की शुरुवात होती है Look at the picture given below Color the animals that do not live in your house नीचे दिये चित्रों को देखो इनमें से जो जानवर तुमारे घर में नहीं रहते उनमें रंग भरो 1, 2, 3, 4, 5 So एपाँच animals में आपको रंग बढ़ने हैं Here are some incomplete pictures of animals Complete them and write their names below यहां को जानवरों के अधूरे चित्र हैं इन्हें पूरा करो और इनके नाम नीचे लिखो तो आप इनको पूरा कर लेना इनकी नाम मैं बता देता हूँ Dog, Fish and Butterfly Who am I? मैं कौन हूँ? Find my name in the crossword and put a circle around it One example has been given वर्ग पहली में मेरा नाम ढूंडो और उन पर घेरा लगाओ एक उधारन दिया गया है Banana is what I love eating I spend my time jumping and leaping चट पर बैठ कर केला खाओ इदर उदर मैं कूद लगाओ तो इसका अंसर है monkey और आपको crossword में ऐसे mark करना है जैसे monkey करा हूँ है तो चलिए बाकी भी आम answers कर लेते हैं तो इसका अंसर है spider तो spider आप देख सकते हो यहाँ पर है यहाँ मारा spider I remain awake the whole night and go to sleep in board daylight जाग जाग कर रात बिताओं दिन निकले तो मैं सो जाओं तो इसका अंसर है owl तो owl हम डूण लेते का हैं वह हमारा यहाँ है ओ, w, l प्रॉक, प्रॉक, प्रॉक is my sound इन वाटर और और उन लेंड I am found तर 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 की रट लगाओं फुदक फुदक पानी में जाओं तो इसका अंसर है frog तो frog हम डूण लेते हैं F, R, O, G I appear after rainfall I have no feet so I crawl बारिश के बाद नजर में आओं पाउं नहीं पर रहिंगता चाओं इसका अंसर है snail तो snail हम डूण लेते हैं कहां पर है S, N, A, I, L Slow and steady is my pace I always win when there is a race दीमी चाल से चलता जाओं दौड में फिर भी जीत मैं पाऊं तो इसका अंसर है tortoise तो हम देख लेते हैं tortoise कहां पर है तो रहरा T, O, R, T, O, I, S, E तो हमारा crossword पूरा होता Riddle No. 6 is based on the story of Panchi Tantra The Hare and the Tortoise पहेली छे का अधार Panchi Tantra की कहानी खरगोश और कछवा है Tell children other stories from the Panchi Tantra and encourage them to read more of these कहानी सुना कर बच्चों को Panchi Tantra की और कहानिया पढ़ने के लिए भी प्रेरिट करें Magic with Fingers जादू उंगलियों का Take a look at the picture Can you distinguish the thumb prints from the other fingerprints चितर में देखो और बताओ कौन से निशान उंगलियों के हैं और कौन से अंगूठों के हैं तो ये रह हमारा चितर तो इसमें आपको देखके बताना है कि कौन से निशान उंगलियों के हैं और कौन से अंगूठों के In the same way, using ink or watercolors make pictures of animals तुम भी इसी तरह स्याही या गीले रंग से कागज पर जानवरों के चितर बनाओ Make pictures using your own imagination Do not copy the ones shown above You can use the pictures you have made to decorate your school and home दिये गए चितरों की नकल मत करना अपने मन से बनाना इन चितरों से अपने स्कूल और घर को सजाओ Children like to do creative activities such as making pictures with fingers and thumb prints Encourage them to make their own designs पच्चों को स्रिजनात्मत गतिविदियों जैसे उंगलियों और अंगूठे पर रंग लगाकर चितर बनाना अच्छा लगता है उन्हें अपनी इच्छा से अलग अलग तरह के डिजाइन बनाने के लिए प्रोथसाहित करें Let us have some fun आव कुछ चितर बनाए In your notebook Draw a picture of an animal that you have seen किसी ऐसे जानवर का चितर कॉपी में बनाओ जिसे तुमने देखा है Make groups of three children each तीन बच्चों का एक समूँ बनाए Each group will take a white paper हर समूँ एक सफेद कागस लेगा In each group, one child will draw the face and neck of an animal at the top of the paper and hide it by folding this part एक बच्ची कागस के पहले हिसे में किसी जानवर का मुँ बनाए कागस को मोड कर अपने चितर को चुपा ले The second child will draw the body of another animal in the center of the paper and hide it by folding the paper दूसरी बच्ची बीच वाले हिसे में किसी और जानवर का धड़ बनाए और कागस को मोड कर अपना चितर को चुपा ले The third child will draw the feet of yet another animal तीसरी बच्ची किसी और जानवर के पैर बनाए Now unfold the paper and look at the picture अब इस पूरे कागस को खोलो और चितर को देखो Does it not look like a funny animal? बन गया न मज़ेदार जानवर Also look at the pictures made by your friends अपने साथियों के चितरों को भी देखो Encourage children to look carefully at animals and make pictures on their own बच्चों को प्रोसाइद करें कि वे जानवरों को ध्यान से देखें और अपने मन से चितर बनाए Children may need help when they are making pictures in a group Samoo में चितर बनाने में बच्चों को साहता की अवश्रक्ता हो सकती है Spend some time under a tree इसी पेड के नीचे कुछ देर बैटो Observe the animals carefully Name the animals which can be seen ध्यान से देखो पेड पर और उसके आसपास कौन कौन से जानवर है तो हम देखते हैं On the branches डाली उपर Parrot Crow Monkey On the leaves Patto पर Beetle Caterpillar Grasshopper On the trunk Tanay पर Squirrel Ant Termite On the ground Zameen पर Rat Snake Rabbit Around the tree पेड के आसपास Cow Dog Cat Now arrange these animals in the order of their size Smallest being the first अब इन जानवरों कोई क्रम में लिखो छोटे से बड़े तर So हम स्टार्ट करते हैं First आएगा हमारा termite Second ant Third beetle Fourth caterpillar Fifth grasshopper Sixth rat Seven parrot Eight crow Nine squirrel Ten snake Eleven rabbit Twelve cat Thirteen dog Fourteen monkey Fifteen cow Jigsaw puzzle Jigsaw का खेल In a jigsaw puzzle, a picture is cut in such a way that one has to really think hard to fit the picture together Jigsaw में किसी चितर के ऐसे तुकडे होते हैं कि उनको मिलाने के लिए बहुत दिमाग लगाना पड़ता है This activity is a beginning to sequence The sequence will depend on the experience of the child A squirrel can be smaller or bigger than a sparrow Discuss issues related to sensitivity towards animals in an interactive manner यह गतिविती चीजों को क्रम अनुसाल लगाने की शुरुआती कदम है क्रम में लगाना बच्चों के अपने अनुबह पर निर्भर करता है चुआ चिडियों से छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी जानवरों के प्रती समवेदन शीलता से जोड़ी बातों पर चर्चा करवा Now make a jigsaw puzzle using a picture of any animal अब तुम भी किसी जानवर के चितर से एक jigsaw बनाओ Paste the picture on a cardboard चितर को गत्चे पर चिपकाओ Now cut the cardboard along the edges of the picture गत्चे को जानवर के आकार में काटो Cut this cardboard into unequal pieces अब इस गत्चे को आडे तिर्चे तुकडों में काटो Give these pictures to your friends Ask them to put the pieces together and identify the animal तुकडे अलग-अलग करके अपने दोस्तों से जोड़ कर देखने को कहो उनसे जानवर का नाम भी पूछो The jigsaw should be cut in such a manner that it is challenge for the child It should not be simple that it can be put together too easily Encourage more such activities and appreciate their work Jigsaw ऐसा बनाया जाए कि उसमें कोई चुनोती हो सीधे सीधे तुकडे ना हो जो आसानी से ही जोड़े जा सके बच्चों को इस तरह की गतिविदिया करने के मौके दे तथा उनके कामों की प्रशंसा करे तो हमारा चैप्टर वन पूनम's day out पूरा होता है आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी और मैंने सारे question answer भी कराने कोशिश करी है और हिंदी में समझाने की भी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे like कीजेगा और अपने दोस्तों और फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजेगा मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजेगा और बेल आइकन भी दबाईएगा ताकि सारे नोटिफिकेशन आपके पास आजाएं जो भी नए नए वीडियो में डालता रहता हूँ तो मिलते हैं एक नेक्स वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ थैंक यू फॉर वाचिंग